यूपी में 2019 के लोकसभा चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग की तैयारियाँ जोरों पर चल रही हैं, लेकिन बलिया में नज़ारा कुछ और ही देखने को मिला है, जहाँ बलिया के करीब 100 से 150 तक के प्राथमिक विद्यालयों में अब तक बिजली की कोई व्यवस्था नहीं की गई है। बता दें कि विद्यालयों को बूथ बनाया गया है और यहाँ 19 मई को मतदान होना है, लेकिन अब तक इन बूथों पर बिजली की कोई व्यवस्था नहीं की गई है। वहीं निर्वाचन अधिकारियों की माने तो मतदान से पहले सभी बूथों पर बिजली की व्यवस्था को पूरा कर लिया जाएगा। और अब सवाल ये खड़ा होता है कि 19 मई को जून बूथों पर मतदान कराया जाएगा, उन बूथों पर बिजली की व्यवस्था नहीं की गई तो क्या अंधेरे में मतदान कराया जाएगा?